भारत ने आज पार्थ के ऑप्टस स्टेडियम में खेले गए पांच मैचों की सीरीज के पहले टेस्ट में ऑस्ट्रेलिया को दो सौ पचानवे रनों से मात दिया।
534 रनों के लक्ष्य के जवाब में ऑस्ट्रेलियाई टीम अट्ठावन दशमलव चार ओवर में दो सौ अड़तीस रन ही बना सके।
कप्तान और स्टार तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने दूसरी पारी में तीन विकेट चटकाए और मोहम्मद सिराज ने भी तीन विकेट लिया।
मेजबान टीम ने चौथे दिन का खेल तीन विकेट पर 12 के स्कोर से शुरू किया, लेकिन 13 गेंदों पर चार रन बनाकर सिराज की गेंद पर उस्मान ख्वाजा का विकेट जल्दी ही गंवा दिया। मिशेल मार्श और ट्रेविस हेड ने साझेदारी बनाने और ऑस्ट्रेलियाई टीम को मैच में बनाए रखने की कोशिश की, लेकिन उनके प्रयास बेकार गए और उन्हें पवेलियन वापस भेजे जाने के बाद भारतीय गेंदबाजों ने मैच को सील करने में ज्यादा समय नहीं लगाया और भारत ने बड़े अंतर से जीत हासिल की और नंबर एक टेस्ट खेलने वाला देश बन गया, जबकि Bumrah man of the match बने।